पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चुनावी माहौल गर्म हो चुका है और ऐसे में एसपी और बीजेपी ज़्यादातर कोशिश कर रहे हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हर सीट पर अपना दावा बोले। आज हमारे साथ मौजूद हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश से मोदीनगर विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी और यहाँ की एमएलए। आइए इनसे बात करते हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में आपको भारी मतों से जीत मिली, आपको क्या लगता है इस बार भी आपको इतना प्यार मिलने वाला है?
जी बिल्कुल, योगी जी की, मोदी जी की जो योजनाएँ चली हैं और साथ में उनकी योजनाओं को जो मैंने धरातल तक पहुँचाया है, तो जनता में बहुत उत्साह है और ख़ास तौर से जनता को ये पसंद आ रहा है कि कोरोना का मैनेजमेंट कितना अच्छा हुआ आदरणीय योगी जी और मोदी जी के नेतृत्व में।
पिछले अ, कुछ दिनों में हमने देखा जब आपने नामांकन भरा, जब टिकट मिला, तो ऐसा सुनने में आया कि कुछ एक वर्ग के लोग कुछ नाखुश थे और कुछ जातीय समीकरण को देख के आपको टिकट मिला। क्या आपको लगता है ऐसी बात है कुछ?
नहीं देखिए, मेरी टिकट मैं भी मांग रही थी, कुछ और लोग भी मांग रहे थे। ये तो डेमोक्रेटिक हमारी पार्टी में डेमोक्रेटिक रूल्स चलते हैं, कोई भी टिकट मांग सकता है। लेकिन पार्टी ने अपनी जो जानकारी ली होगी, उन्हें लगा होगा कि मुझे ही दोबारा टिकट दिया जाए, तो मैं पार्टी को धन्यवाद देती हूँ और पूरी निष्ठा से मैं लगी रही पाँच साल, आगे भी मैं इलेक्शन भी इतनी ही मजबूती से लड़ूंगी और मुझे लगता है कि जनता का पूरा प्रेम मुझे वैसे ही मिलेगा जैसे पहले मिला था।
जातीय समीकरण का मुद्दा है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, जाट वोटर्स का बहुत एक बड़ा अहम रोल है यहाँ पे। तो इस वक्त आरएलडी के साथ आपके जो उम्मीदवार हैं यहाँ से, आपको लगता है कि वो आपको टफ कंपटीशन दे सकते हैं? क्योंकि अगर देखा जाए तो मोदीनगर एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे चौधरी चरण सिंह जी का बहुत बड़ा एक प्रभाव है। ऐसे में आरएलडी का, जयंत चौधरी जी का सपा के साथ मिल जाना, आप कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, एक माहौल बनाने के लिए हाइप क्रिएट करते हैं, हवा बनाते हैं कि सारे दल एक तरफ हो गए, बीजेपी एक तरफ रह गई। आपने अपने सेंट्रल के भी इलेक्शन में देखा होगा, जब आदरणीय सत्यपाल जी लड़ रहे थे तो सारी इनके साथ, अभी तो आरएलडी और सपा है, तब बसपा भी थी और जने कितनी सारी पार्टी जुड़ी हुई थी कि अब तो ये होगा इलेक्शन में, ये होगा, कुछ भी नहीं हुआ। सभी लोग बुद्धि विवेक से वोट डाल रहे हैं और अभी इस समय देखिए सपा और लोकदल हैं। लोकदल ने आदरणीय चौधरी चरण सिंह जी की विरासत को जो आगे बढ़ाना चाहिए था वैसे नहीं बढ़ाया। मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है। हम सभी और मैं स्वयं आदरणीय चरण सिंह जी का बहुत सम्मान करती हूँ। उन्होंने किसानों के लिए बहुत कुछ सोचा करा, गांव के आदमी के लिए बहुत कुछ करा, लेकिन उनकी विरासत को आगे कहाँ लेके गए ये लोग। और दूसरी तरफ सपा, देखिए ये परिवारवाद की पार्टी है। हर परिवार का मेंबर, बेटा भी, भतीजा भी, भांजी भी, बहू भी, समदन भी, सारे नेता होने चाहिए इनके यहाँ। इनके यहाँ परिवारवाद चलता है। और ये वो लोग हैं जो सैफई में नाच गाने कराते हैं, अस्पतालों की इन्हें फिक्र नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर
पर आपने पर आपने कहा कि सपा का पूरा परिवार एक साथ चल रहा है, पर अपर्णा यादव ने तो छोड़ दिया परिवार।
नहीं तो एक अपर्णा यादव को देखिए, वह महिला को वहाँ सम्मान ही नहीं दिया इन्होंने। अपर्णा यादव को एक थॉटफुल लेडी है, उसने एक दो बार योगी जी की तारीफ़ भी करी तो उनको कहीं से उन्होंने एडजस्ट ही नहीं करा। और देखिए उनके परिवार की महिला योगी जी की तारीफ़ कर रही है तो कितनी बड़ी बात है, ये सोचिए आप।
जी।
तो आपने अखिलेश यादव की बात की, इस समय सपा अखिलेश यादव को यूथ आइकन की तरह उत्तर प्रदेश में रिप्रेजेंट कर रही है, आप कैसे देखती हैं?
सबसे बड़ा यूथ तो हमारे मोदी जी हैं। यूथ माने जो जबर ज़बरदस्त तरीके से काम करें, थॉटफुली काम करें, और दूसरे यूथ हमारे योगी जी हैं। मुझे लगता है कि इनकी यूथ की जो परिकल्पना है ये तो बहुत ही पीछे रह जाएगी।
जी, अगर मान लीजिए कि आप इस बार उत्तर प्रदेश चुनाव बीजेपी जीत जाती है और यहाँ से आपको भी आप सीट जीत जाती है, तो आप क्या अपने आप को यूपी कैबिनेट में देखती हैं?
नहीं, मैं तो देखिए पार्टी की सिपाही हूँ, मैं तो जन सेवा के लिए पार्टी में आई हूँ। बीजेपी की विचारधारा मुझे पसंद थी और एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में काम कर रही हूँ। पार्टी मुझसे कुछ भी करा ले, किसी दूसरे स्टेट में काम करा ले, कार्यकर्ता की तरह से करा ले, दरी बिछवा ले, I am more than happy. जो पार्टी कहेगी वो मैं काम करूँगी।
तो आपने देखा, ये थी मोदीनगर विधानसभा सीट से doctor Manju Siwach. Srishti Goyal, ABP news, Modinagar.
ABP news आपको रखे आगे।